सबसे पहले मेरा ये gift देखिए जो मेरे बच्चे ने अपनी first salary से लाकर मुझे दिया है वैसे तो मेरे पास ये सारे tools थे ये बड़ा वाला चाकू नहीं था लेकिन set of two हो गए हैं तो अच्छी बात है अक्सर हम लोग gardening में कहीं भी tools को रख देते हैं और भूल जाते हैं फिर अब दो कर सेट है तो कभी गुम हो गया तो कोई tension नहीं अब cutting करने के लिए एक ही बार में ये जो है cutter उठा करके और सारे garden की cutting इसे एक ही बार में complete हो जाएगी आपको भी ऐसे gift मिलते हैं तो मझे comment करके जरूर बताए किचिन वेस्ट से composting करके हमने अपने घर का गीला कच् तो यूज कर लिया लेकिन गीला कच्रा यूज करने के बाद भी हमारी घर से जो एक और कच्रा निकलता है सूखा कच्रा यानि कि ये plastic सबसे जादा यूज करते हैं हम ये दूद की थैलिया और ये जो और भी अलग-अलग pouches जो plastic के आते हैं इसको भी हम अपने garden में यूज यूज करके अपने environment को बचाने का एक चोटा सा यूगदान दे सकते हैं हेलो friends मैं हूँ भावना और आप देख रहे हैं भावनास creative space इस तरीके के दूद की थैलिया हमारे garden में किस किस तरीके से हम उसको यूज कर सकते हैं आज के वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ पसे पहले तो अपने थैलियों में नीचे छेट कर लिए हमने और हमारे गंबलों में अक्सर एक साथ कई कई पॉधे एक गंबले में निकलाते हैं जो कि बहुत ही अच्छे और काम के पॉधे होते हैं लेकिन extra होते हैं इतने जादा कि एक गंबले में हम उनको नहीं रख सक हमें उन्हें निकालना ही पड़ता है और ऐसे एक्स्ट्रा फाल्दू पौध है जो हमारे गंबलों में निकले हुए होते हैं या मेरी ये तुलसी मैंने बहुत सारी तुलसी ग्रोव करी क्योंकि मुझे तुलसी सबको देनी होती है गिफ्ट में देनी होती है लोग मेरे से अ अपने इस दूद की थैली में लगा सकते हैं अभी बारिश होके चुकी है मिट्टी बहुत गीली है और ये बहुत ही अच्छा समय होता है अपने पौधों को निकालने के लिए क्योंकि जब मिट्टी बिलकुल गीली होती है तो पौधे बहुत आराम से गंबले से निकल ज जगाई और आपका प्लांट बाहर आ गया तो इस तरीके से हम अपने गंबले के सारे एक्स्ट्रा प्लांट्स को इकठा करकर के एक साथ मैंने सारे तुलसी निकाल ली है बारिश बहुत तेज थी इस तरीके से सारे प्लांट्स को निकाल के हम अपने गिफ्ट के पैकेट् करता है सारे पौदों को एक साथ अकठा कर लिया और फिर अपने जो ग्रु बैक हमारे हैं ये दूद की ठैलिया इसमें जो है हमने लगा दिया अपनी कमपोस्टरिच मिट्टी मिट्टी बना करके हम इस तरीके से अपने सारे एक्स्ट्रा पौधों को लगा के और चाहे तो जैसे मेरा ये खाली टप था मैंने इसमें रख दिया है और ये जो पाउचेस हैं इनको हम अपने गमलों में भी रख लेते हैं तो उससे हमें स्पेस की प्रॉब्लम भी नहीं होती है दो-चार बड़े गमलों के बीच में आपकी ये सारी थैलिया तीन-चार थैली बहुत ही आराम से समा जाती है तो ये तो हो गया पौधा लगाना और अगला नंबर है कमपोस्टिंग का हमारे पस कमपोस्ट बिंस रखने की जगा नहीं होती है हर किसी के पस जादा बड़ा गार्डन नहीं होता है जादा स्पेस नहीं होती है ऐसे में हमारे किचन का एक दिन का जो वेस्ट होता है कचरा होता है वो इसे एक दूद की थैली में भर जाता है और हमारे गीले कचरे के साथ हम उपर से इसको cover कर देते हैं मिट्टी से brown material जिससे composting जल्दी और fast होती है आपके पस मिट्टी नहीं है आपको कोपिट भर लीजिए या कोई भी सुखे पत्ते डाल लीजिए या फिर इसमें लकड़ी का बुरादा डालीजिए कोई भी सुखी चीज मिलाने के बाद इस packet को स्टेपल कर लीजिए मेरे पस्टेपलर नहीं था फिलहाल तो मैंने उसको स्टेपल नहीं किया और अपने packets में इस तरीके से चक्कू से छेट कर लेते हैं तो हमारे packet में oxygen की जो बात्रा है वो बराबर बनी रहती है और हमारा जो compost है वो जल्दी बनता है मैंने कपड़े सु कहीं भी corners में हर एक गंबले में एक अपना compost का packet बना के रख सकते हैं इसका जो liquid है वो हमारे उस गंबले में मिलेगा और हमें अलग से अपने हर पौदे को fertilizer नहीं करना पड़ेगा तीसरा इस्तमाल है इसका cuttings का जो हम cuttings लगाते हैं बरसात के महीने में cuttings जो है बहुत जादा हम अपने plants को multiply करने के लिए लगाते हैं लेकिन cuttings लगाने के लिए अगर हमारे पस गंबले नहीं है या फिर हम गंबले के substitute के तोर पर भी इन plastics के थैलियों को यूज कर सकते हैं अपनी सारी cuttings को जो है अपने इन थैलियों में मिट्टी भर के compost rich मिट्टी जो भी आप मिट्टी बनाना चाहते हैं एक well trained मिट्टी हमने बनाई और इसमें अपनी cuttings को लगा दिया cuttings लगाने से लेकर के cutting के set होने तक आपका ये इस grow bag में बहुत ही अराम से cutting चलेगी तो हमें cutting लगाने के लिए अलग से गंबले लेने के लिए लगने की कोई जरूरत नहीं है जब हमारी ये cutting set हो जाती है तो इस plastic को हम अराम से फाड करके अपने गंबले में अपने इस पौधे को transfer भी कर सकते हैं तो reporting करने के लिए भी हमारा ये जो plastic का bag है ये बहुत ही अच्छा रहता है बारिश हुई थी और बारिश का यहां पर पानी कट्था हो रखा था तो मैंने यही पानी अपने इस गंबले में cutting लगा के डाल दिया बारिश के पानी का भी reuse अगले सीजन की तैयारी करने के लिए जब हम बीज लगाते हैं और हमारे पास गंबले खाली नहीं होते हैं तो बीज लगाने के लिए भी हमारे ये दूद की थैलिया एक पहुत अच्छा grow bag होती है जिसमें हम बीज लगा सकते हैं ये एक किलो की थैली होती है अपना इसमें बीज लगाने के बाद हमारा जब पौधा बनता है तो गंबले हमारे गर खाली नहीं है तो इसमें आराम से हम अपना काम कर सकते हैं जब हमें इस प्लांट को ट्रांसफर करना है तो एक किलो की थैली से बढ़ा करके आप दो किलो की थैली या पाँच किलो की थैली में भी शिफ्ट कर सकते हैं इस तरीके से बीज से पौध बनने तक का हमें समय मिल जाता है मेरे इस एक गंबले में मैंने अपने तीन पैकेट रख दिये हैं पहला ये बीज वाला पैकेट है और दूसरा ये कटिंग वाला पैकेट है और तीसरा ये कमपोस्ट वाला पैकेट है तो एक ही गंबले में तीन पैकेट आने का मतलब है कि स्पेस की प्रॉब्लम जो हमें रहती है वो भी इन पैकेट्स से शॉर्ट आउट हो जाती है और अब बारी है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करें शेयर करें और अगर आप कर चुके हैं तो दिल से थैंक्स अब एक चोटा सा रीकैब अपने दूद की थैलियों को यूज़ करने का मेरे गार्डन के ओगरियू के साथ दूद की थैलियों में हम बीज लगा सकते हैं दूद की थैलियों में हम कटिंग्स लगा सकते हैं दूद की थैलियों से हम ग्रूबैक बना करके एक्स्ट्रा कम भी solve होती है पिलते हैं नेक्स वीडियो में